हेलो गाइस वेलकम बेक टो न्यूव वीडियो आज हम बात करेंगे टॉप अपकमिंग 7 बाइक जो आप लोगो इंडियन मार्केट में देखने को मिलेंगी एक स्पोर्टी लुक के साथ और 125cc के इंजिन में है वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर इंस्टा फे फॉलो न अपना नहीं मिल पाता और प्राइस नेंज भी ज्यादा होता है बट उसको लुक नहीं मिलने पाता तो उसी लिए कंपनी अपनी जो हायर सीची की सेग्मेंट की बाइक से उनको एक छोटे सीची के इंजिन में एवेलेबल करा रही है जैसे अभी आपने केट्यम को देखा सिंगल चैनल डिस ब्रेक के साथ आएगी और हो सकता है कि डिस ब्रेक के साथ ना भी आए और यह बाइक जो होगी वह वेस होगी वर्जन 2 पर एबजर्ट की जो वर्जन 2 आता था उसके उपर वेस होगी वी 3 आपको वर्जन 3 नहीं मिलेगा जो इसका एक्सपेक्टिड वासाकी की निंजा 125 बेसिकली इस बाइक में भी आप लोगों को 125cc का इंजन मिलेगा 12bhp का पावर 10.7 न्यूटर मेटर का टॉर्क की बात कर लेते हैं फुली फियर्ट बाइक होगी और यह जबरदस्त बाइक है बट मुझे इसके कम चांसे लगते हैं 50% लगते हैं कि बाइक इंडिया के अंदर आएगी बट हो भी सकता है कि आ जाए इस वाइक के फीचर्स की बात कर लेते हैं लेडी है लेडी टेल लाइट डॉल चैनल एबी एस 11 लिटर का फ्यूल टैंक मिलेगा आपको बाइक के अंदर प्राइस रेंज जो है वह इसके फीचर के हिसाब से इसके लुक के हिसाब से और इसके नेम के हिसाब से थोड़ा कॉस्टली है बट सही है 150,000 तक आपको यह बाइक मिलेगी एक्सपेक्टिड लॉंच है यह 2020 के एंड में आ जाए अब बढ़ते हैं तीसरी बाइक की तरफ यह है एक इंडियन ब्रैंड यह है टीव स्पीड है वो 120 किलोमेटर के आसपास से जादा नहीं होगा और फ्यूल टैंक भी आप लोगो 11-12 लीटर का असपास मिल जाएगा तो इस बाइक में आप लोगो 125 CC का एयर कुल्ड इंजन मिलेगा 13bhp का पावर 12 Nm का तौर इस बाइक का प्राइस लगभग जा सकता है 65,000 स कमेंट करके मुझे जरूर बताना कि आप कौन सी बाइक के लिए वेट कर रहे हो या फिर आप कौन सी बाइक लोगे अगर लॉंच होती है तो चौत्वी बाइक है यामाहा की तरफ से यामाहा MT 125 बेसिकली यह बाइक इंटरनेशनली लॉंच हो चुकी है और काफी अच्छा लेकिन आपको इसका लुक की बात कर लेते हैं इसका लुक बिल्कुल सेम वैसे होने वाला है जो आपका MT 15 अभी आपको मिलती है 125 CC का एयर कूल इंजन मिल लेगा 15bhp का पावर और 12Nm का टॉर्क सिंगल डिस्क भी मिल सकता है ऐसा हो सकता है कि डूल डिस्क भी ना मिला पीज होगा तो बढ़ते हैं अब अपनी चौत पांची वाइक की तरफ जो कि है अप्रीलिया की तरफ से यह है RS 4 125 बैसिकली इस वाइक का भी मुझे उतना चांसिस नहीं लगता है कि इंडिया में आएगी क्योंकि अप्रीलिया शायद अभी काम कर रही है 125 RS 150 पे शायद इ लिक्विट कूल फ्यूल इंजेक्टिट इंजन मिल जाएगा 14.8 बहुए का पावर 10.9 न्यूटर मिटर का टॉर्क फीचर की बात कर लेते हैं डूवल चैनल ABS 14 लीटर का फ्यूल टैंक सेमी डिजिटल इंस्टूमेंट क्लस्टर और 2020 के मीडिया फिर एंड तक यह बाइक आ सकती है इंडिया के अंदर अब बात करते हैं प्राइस की 1,25,000 के आसपास यह बाइक आपको मिलेगी बेसिकली इस वाइक का थोड़ा भी कम चांसे इन साथ बाइक में समझे दो वाइक का थोड़ा कम लगता है एक निंजा का और एक इस बाइक का जो मैं आपको बता रह ही है तो ऐसा हो सकता है कि अगर कंपनी कॉंपटीशन में अगर लाना चाहे तो वह अपनी 125 CBR को लांच कर सकती इंडियन मार्केट में बट CBR पे भी हॉंडा पे भी हीरो वाला भूच चल गया है कि बस वो 5G 6G बेचने में लगे पड़े अक्टिवा एक्टिवा यह बाइक भी इंटरनेशनली काफी जादा लॉंच होते है और यह बहुत पहले ही लॉंच हो चुकी और यह काफी जादा अच्छा सेल फिगर भी पाती है महाँ पे तॉप स्पीड जो बाइक का लगभग 115 किलोमेटर का मिल जाएगा माइले 35 से लेके 40 केमपिल का मिल होगी यह बेसिकली एक अलगी इसका लुक होगा और 125 का क्योंकि आरवन फाइब जो वी थी वह ऐसी अच्छा सा रिस्पॉंस पा रही है इंडिया के अंदर तो वो उसको ना डिसकॉंटिन्यू करने वाले हैं और ना उसको उसका कम सिसी का इंजन करने वाले है बेसिकली व लुक अगर बात कर लें तो आप थोड़ा बहुत ऐसा लग सकता है कि आरवन फाइब जैसी लगेगी बट उससे थोड़ा सा चेंज और जो आरवन वी थी जैसे में आपको बताया वो तो कंटिन्यू ही रहेगी उसके उपर आपको गाड़ी नहीं विलेगा उसके जो अलग सब्सक्राइब करें जरूरा आप लोगो को बना के बता दूंगा